लोकसभा चुनाव के पूर्व राज्य के आईपीएस अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। सबसे अधिक समय तक नागपुर में पुलिस आयुक्त पद पर रहने वाले अमितेश कुमार का तबादला पुणे के पुलिस आयुक्त पद पर किया गया है। अब उनकी जगह अपर पुलिस यातायात महासंचालक रविंद्र कुमार सिंघल की नागपुर के पुलिस आयुक्त पद पर नियुक्ति की गई है। ज्ञात हो कि विगत अनेक माह से नागपुर के पुलिस आयुक्त के तबादले की चर्चा थी। इसमें सिंघल का नाम काफी आगे था। वह अंत में उनके नाम पर मुहर लगी, जिन्होंने कल रात आठ बजे नागपुर पुलिस की कमान संभाली। गृह विभाग ने बुधवार को अधिकारियों के तबादले की सूची घोषित की। अमितेश कुमार का आईपीएस कार्यकाल पूर्ण होने के बाद उनके तबादले की चर्चा शुरू थी। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार यह सितंबर 2020 में नागपुर के पुलिस आयुक्त के रूप में आए थे। नागपुर के इतिहास में सबसे अधिक समय तक पुलिस आयुक्त के पद पर रहने का रिकॉर्ड उनके नाम पर है। अमितेश कुमार तीन वर्ष पाँच माह नागपुर के पुलिस कमिश्नर पद पर रहे और नए पुलिस आयुक्त रविंद्र कुमार सिंघल की विशेषताओं की बात करें तो रविंद्र सिंघल जाबाज अधिकारी माने जाते हैं। वे कहते हैं कि मैं हार को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे सकता, क्योंकि मेरे अलावा कई लोगों के सपने मेरे प्रयासों पर निर्भर है। रविंद्र सिंघल अच्छे वक्ता के साथ ही लेखन, राइफल शूटिंग, पेंटिंग और फोटोग्राफी में भी बेहद रुचि रखते हैं। उन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के रूप में दो साल तक नौकरी की, फिर नौकरी छोड़कर सिविल सेवा परीक्षा में शामिल हुए। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में कैडर के आईपीएस अधिकारी बने। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में वे सांगली के एएसपी बने और इसके बाद 1999 में वह अमरावती के उपायुक्त बने। इसके अलावा नागपुर रेलवे में अधीक्षक थे। 2010 में वे नागपुर में अतिरिक्त पुलिस आयुक्त थे। वे नागपुर के दक्षिण सांस्कृतिक मध्य केंद्र के वर्ष 2010 में निदेशक बनाए गए थे और नासिक, नांदेड़, ठाणे, मुंबई रेलवे सहित अन्य जगहों पर महती जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। 1990 में दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से bachelor of engineering electrical engineering की पढ़ाई की है। उन्नीस सौ छियानवे में जिस वर्ष उनके पिता पुलिस से डीसीपी के रूप में सेवानिवृत्त हुए, वह एक आईपीएस अधिकारी बन गए, जिनके जीवनी से प्रतीत होता है कि असल में नागपुर को एक जाबाज आयुक्त मिला है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।